Hey guys, welcome back to my channel Happyhours. तो कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूजी और आलू की बहुत ही क्रिस्पी tasty spicy सी रेसिपी। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले आप क्वांटिटी के हिसाब से आलूओं को बॉईल करके लेंगे और उसको एक मैशर की मदद से या कद्दूकस की मदद से मैश कर लेंगे। अब एक बाउल में हम डेढ़ कटोरी सूजी लेंगे। इसमें एक कटोरी दही डालेंगे, आधा चम्मच नमक डालेंगे, आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच के करीब बेकिंग पाउडर डालेंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका एक पतला घोल बना लेंगे। ये देखिए, ऐसा पतला घोल हमें बना लेना है और इसको अब हम ढक के 15 से 20 मिनट के लिए साइड रख देंगे। एक कढ़ाई में मैंने यहाँ थ्री टेबलस्पून ऑयल को गरम कर लिया है। अब इसमें हम हाफ टेबलस्पून जीरा डालेंगे। जीरा चटक जाने के बाद हम इसमें अनियंस ऐड करेंगे। ये मैंने चॉप किया हुआ अनियंस लिए हैं, मैंने एक अनियन को चॉप करके लिया है। अब इसको एक मिनट के लिए हम ऐसे ही पकाएंगे। दो चॉप की हुई हरी मिर्च इसमें ऐड करेंगे। आप अपने हिसाब से जितना आपको तीखा पसंद हो आप ज़्यादा कम भी कर सकते हैं। इसको टू मिनट्स के लिए हम ऐसे ही अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हल्का सा गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इसमें हाफ टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे, हाफ टेबल स्पून ही हल्दी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से चला लेंगे। अब मैं यहाँ पे छोटा पैकेट एक चिली फ्लेक्स का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से इन सबको मिक्स करते हुए अब हम इसमें हमारे मैश किए हुए आलूओं को ऐड कर देंगे। आलू ऐड करने के बाद इसको अच्छे से चला लेंगे। अच्छे से मसाले को आलू में मिक्स कर लेंगे और इसको ऐसे ही अच्छे से मिक्स करने के बाद टू मिनट्स के लिए ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे। दो मिनट इसको पकाते हुए हो गया। अब हम इसमें हाफ टेबल स्पून से थोड़ा सा कम गरम मसाला ऐड करेंगे और फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब आप कोई भी दो बड़े ग्लास ले लीजिए और उसमें थोड़ा-थोड़ा सा ऑयल ऐड करके उसको अच्छे से हम ग्रीस कर लेंगे। ग्लास में ऑयल को अच्छे से ग्रीस कर लेना है।
आलू हमारे ठंडे हो गए हैं। अब हम इनको हाथ की मदद से ऐसा फिंगर शेप दे देंगे। अब हमने क्या करना है, ग्रीस किया हुआ ग्लास लेंगे, उसमें थोड़ा सा ये सूजी वाला बैटर ऐड करेंगे पहले। टू थ्री टेबल स्पून आप इसमें ऐड करेंगे ये। उसके बाद हमने ये आलू का जो फिंगर बनाया था, इसको, इसके बीचों बीच में इसको ऐसे रख देंगे। अब इसके चारों तरफ हमने ये सूजी वाला बैटर को फिल कर देना है। ये बैटर को मैंने फिल कर लिया। इसी तरह से दूसरे ग्लास में भी हम फिल कर लेंगे। ये दोनों ग्लासों में मैंने बैटर को फिल कर लिया है। अब एक प्रेशर कुकर में मैंने यहाँ एक गिलास पानी लिया है और इसमें मैं ये इडली स्टैंड को रख रही हूँ। आपके पास कोई और स्टैंड हो तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस स्टैंड पर बैलेंस बनाते हुए बैटर भरे हुए ग्लासों को रख देंगे और प्रेशर कुकर के कैप को लगा देंगे। ध्यान रहे आपको विसल नहीं लगाना है। और अब इसको हम 15 से 20 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। 20 मिनट हो गए हैं। अब हम कुकर को ओपन करके देख लेते हैं। ये देखिए, ये बन के रेडी हो गए हैं। अब गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इनको बाहर निकाल लेंगे। हमने इन्हें बाहर निकाल लिया है। अब इन्हें हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ये ग्लास में से अच्छे से रिलीज़ हो जाते हैं। इसे मैंने ठंडा कर लिया है। ये देखिए, ये ठंडा होने के बाद अपने आप ही इसे ग्लास में से रिलीज़ होने शुरू हो जाता है। इसको अच्छे से ऐसे थोड़ा सा टैप करेंगे और ये ऐसे बाहर आ जाएगा। ये देखिए, इसी तरह से दोनों को हम निकाल लेंगे। अब हमें क्या करना है, एक नाइफ़ की मदद से इसके ऐसे गोल गोल स्लाइसेस कट कर लेने हैं। इसी तरह से ये देखिए, लग रहा है ना कितना सुंदर। इसी तरह से हम दोनों को गोल गोल स्लाइसेस में ऐसे कट कर लेंगे। ये देखिए, मैंने इन सबको गोल स्लाइसेस में कट कर लिया है। इनको कट करने के बाद यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स लिया है। अब हम एक बोल लेंगे और उसमें टू टेबलस्पून मैदा ऐड करेंगे। मैदा ऐड करने के बाद टू टेबलस्पून यहाँ पे हम कॉर्नफ्लावर लेंगे और इसमें हाफ़ टेबलस्पून नमक ऐड करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसको अच्छे से एक पतला घोल बना लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई लम्स ना रहें।
ऐसा पतला घोल हमें बना लेना है। अब हमने ये सूजी और आलू के जो सर्कल्स कट किए थे ये लेने हैं और इसको मैदा के घोल में डिप करना है। उसके बाद हमने ब्रेड क्रम्स में इसको अच्छे से लपेट लेना है। अच्छे से एक बढ़िया सी कोटिंग कर देनी है ब्रेड क्रम्स की और इसको हम साइड रख लेंगे। और इसी तरह से बाकी रोल्स को भी मैदा वाले घोल में डिप करके ब्रेड क्रम्स में अच्छे से रोल कर लेना है। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्स अवेलेबल ना हो तो आप यहाँ पे मैदा के साथ two tablespoon rice flour mix कर सकते हैं और उसके बाद उसमें डिप करके उसको फ्राई कर सकते हैं। इसी तरह से एक बार में जितने रोल्स हमारे फ्राई हो जाएं उतने रोल्स को हमने अच्छे से कोटिंग कर लेना है।
अब एक कढ़ाई में हम इसको फ्राई करने के लिए ऑयल को गरम कर लेंगे। ऑयल गरम हो जाने पर गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे और ये हमारे बनाए हुए रोल्स को इसमें डाल देंगे। थोड़ी देर के लिए इसको ऐसे ही करारा होने देंगे, फिर हम इसको टर्न करेंगे।
लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे फ्राई करना है।
एक साइड से हमने इसको थोड़ा सा पका लिया है, अब हम इसको कर देंगे टर्न और यहाँ से भी इसको अच्छे से बढ़िया सा गोल्डन फ्राई कर लेंगे।
दो मिनट बाद इसको फिर से अलटते पलटते हुए बढ़िया सा क्रिस्पी कर लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो गए हैं, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही tasty. अब हम इन्हें एक प्लेट में टिश्यू पेपर के ऊपर निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए पीसेस को भी इसी तरह से बढ़िया सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हमारा बहुत ही tasty क्रिस्पी स्पाइसी आलू और suji ka nashta बिल्कुल तैयार है। आप इसको इवनिंग स्नैक्स में चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं और अगर आपके घर में मेहमान आ गए हों तो भी आप इसको झटपट से बना के रेडी कर सकते हैं। तो ये थी आज की मेरी रेसिपी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।